हेलो फ्रेंज, आज हम पढ़ेंगे दोस्तों एक पोयम जिसका नाम है I Heard A Fly Buzz जैसे लिखा था इमली डिकेंशन ने इमली डिकेंशन ने इसमें पोयम में ये दिखाया है कि I Heard A Fly Buzz यानि कि मैंने सुना उस मक्खी की आवाज जैसे वो फिन बिनाती है उसकी आवाज मृत्यू के समय उन्होंने ये आवाज सुनी और कैसे वो Fly Buzz उसके कानों में गूंजी और वो क्या थी और मृत्यू के समय इनसान कैसा होता है कैसे उसकी अंतिमिक्षा होती है क्या आते हैं उसके नजरों के सामने और क्या होता है उसकी साथ मृत्यू के आने वक्त या इस पोयम में दिखाया गया है तो आईए दोस्तों हम पहले पोयम के बारे में जान लेते हैं पोयम के बारे में जानने सबसे पहले है कि इमले डिकेंशन ने इसे लिखा था 1862 में 69 की अब पोयम थी जिसे 4 कौड़र्ट में उन्होंने डिवाइड किया और इसकी राइमिनल कीम हर कौड़र्ट की उन्होंने डिकी ABCB इसमें थीम दिखाए गई है देत और मिस्टरी ओफ देत यानि मृत्तियों और उसका रहश्य अब हम इमले डिकेंशन के बारे में जानते हैं इमले डिकेंशन का जन्म हुआ था 10 दिसामर 1830 में और इनके मृत्तियों हो गई 15 माई 1886 में यह एक American poet थी और इन्होंने हमेशा डिल किया theme of death and immorality पे इन्होंने लगभग 1775 पोयम्स लिख दिये जिसमें से famous थी I could not sleep for death I measure every greed I meet success in content sweetness ऐसे कई इन्होंने पोयम्स लिखे 1775 पोयम्स इन्होंने लिख दिये तो आज इन्ही की लिखी एक पोयम को हम पढ़ेंगे इसका नाम है I hear a fly buzz तो यही इस पोयम की पहली लाइन है तो आई ही पढ़ते हैं और जानते थे इसका मिनिंग पहले क्वाडरेट में पोयम पोयम्स लिखती है I hear a fly buzz when I did The stillness in the room was like the stillness in the air between the hips of strong I hear a fly buzz when I died यानि की मैंने वो fly की आवास सुनी जब मैं मर गई The stillness in the room was like the stillness in the air यानि की उस रूम में इतना सन्नाटा था जैसे सन्नाटा एक हावा के संसनाहट में होता है between the heaven of strong और वो तुफान चला जो की आस्मान से आया था, जन्नत से आया था या स्वर्ग से आया था जिसे कह लीजिए तो वो जो strong आया था वो मुझे सुनाए दिया उस room में क्योंकि वो room जो था पूरा सन्नाटा से भरा था क्यों भरा था? क्योंकि उन्हें एक fly buzz की आवाज आई थी और उनकी मृत्यू हो चुकी थी या होने वाली थी ऐसा वो third quarter में बताती है कि वो मृत्यू की सहिया पे लेटी हुए या फिर मर चुकी है और वहाँ पे heaven's storm आ रहे हैं और काफी सन्नाटा है इसके बाद वो next quadrant में लिखती है याने कि मेरे चारों तरफ जो लोगों की आँखे थी वो अब सूख चुकी थी याने कि वो इतना रोहे थें कि उनकी आँखें कि आशू अब सूख हिया था और वो ब्रीथs were gathering for that last honest और उनकी जो सांसे थी ब्रीथ जो था वो gather हुआ एक फ़ार में उस फ़ार में वो gather हुए और वो जो last मुझे ही दी गई और वो लोग खड़े हैं और वो लोग इंतिजार कर रहें और कब भगवान आएंगे इस रूम में और मुझे लिकर जाएंगे तो इस कौणरेट में पोईट वहां के लोगों के बारे में बताती है कि मैं जब बिस्तर पे लेटी हुई हूँ तो मेरे चारू तरफ लोगों की आखें हैं उनकी आखें सूख चुकी हैं उनके आसू सूख चुके हैं और मेरी जो सांसे हैं वो खड़ रही हैं और लोग इसलिए खड़े हैं ताकि ये देख सकें कि मैं कब मर जाओं और कब भगवान आए और मुझे ले कर जाए इस रूम से इसके बाद point next quadrant में पहुंचती है और कहती है I willed my keepsakes signed away What portion of me be assignable And then it was there interposed a fly I willed my keepsakes यानि कि मैंने जो will है अपनी जो property अपनी जाजात का जो बठवारा है उसे मैंने signed कर दिया What portion of me be assignable यानि कि मेरी जो सारी चीजे थी मैंने एक दूसरे में बाट दी और फिर and then it was there imposed a fly और वहां पर उसी time जब मैं sign की तभी एक fly उड़के कहीं से आ गई मेरे पास एक मक्ही जो मेरे पास उड़कर आई कब जब वो sign कर रही थी और sign किया उन्होंने अपनी जाजात पे और सब को जाजात बाट दी और इसी कौर्णेट में ये पोईट यही हमें कहना चाहती है अब हम आगे बढ़ेंगे next कौर्णेट में और जारेंगे कि last कौर्णेट में आखिर पोईट क्या कहना चाहती है वो fly कहां से आई और वो क्यों उसके सामने आ गई जब वो अपने विल को साइन की और उसी टैम वो फ्लाइग क्यों आई आए जानते हैं with blue uncertain stumbling burst between the light and me and then the window a filled and then I could not see to see with blue uncertain यानि कि with blue वो मक्ही कैसी थी? blue color की थी जैसा आप picture में देख रहे हैं और वो uncertain burst यान की वहां पर हला किये ही जा रही थी वही उड रही थी और उस silence में उसी की आवाज आ रही थी और वो अब आ चुकी थी between light and me यानि कि रोशनी और मेरे बीच में अब वो मक्ही आ गए थी मुझे वो मक्ही दिख रही थी and then a window fell और उस window से जो रोशनी आ रही थी वो अब खत्म होगी थी फिल लो गई थी and then I could not see to see और उसके बाद मैं कुछ भी नहीं देख पाई यानि कि उनकी मृत्ति हो गई तो ये जो fly थी वो उनके पास उड़ कर आई थी जो सुरुवात से उड़ रही थी और उसी की आवाज पूरे घर में कुरे रूम में गूंज रही थी क्योंकि बाकी सब तो रोरों के silent थे और जब वो अपने will पे sign की सारे को जाय जाती तब ही वो मक्ही उड़ रही थी तो यहाँ पे poet ने उस मक्ही को एक symbol की तरह यूश किया है कि वो एक दूद थी सायथ जो उसे लेने आई थी और वो उसी वक्त आई जब उसकी आखों में रोशनी कम होने लगी और जब वो अंतिम बार आई तो उनकी कुछ भी दिखाए देना बंद हो गई और यहीं पे अब बोयम खत्म होती है दोस्तों आपको मेरी explanation कैसी लगी प्लीज हमें comment section में बताएं और like करें, share करें और subscribe करें मैं आपसे मिलूँगा next story में तब तक के लिए bye bye आपने मुरब पूरा सुना इसके लिए धन्यवाद भी मैं आपसे मिलूँगा next time, next story के साथ तब तक के लिए जय हिद्ध